तो आज आपको पता चलेगा कि आपकी जेव में रखा ये नॉर्मल सा लाइटर कितना ज़्यादा पाउर्फुल होता है। इसके लिए सबसे पहले लाइटर को कॉल करके इसके अंदर वाले इस पार्ट को बाहर निकालना है। तो लाइटर की ये चोटी सी चीज बहुत ही जदा हाई वाल्टेज पैदा करती हैं जो की एक जगह से दूसरी जगह बिना वायर के ही ट्रांसपर हो जाती हैं। अब हमें एक किताब लेने हैं और उस पर पेंसिल से लाइन ड्रो करनी हैं। और इस लाइन के एक सीरे पर अपनी उगली को रखना है और दूसरे पर लाइटर से स्पार करना हैं।